हेलो फ्रेंड्स आज मैं बहुत ही सुन्दर एक मोजाल लेकर आए हूं ये छोटा बचा के लिए बनाने के लिए मैं बनाए हूं बहुत सुन्दर डियान है चलिए बताती हूं ये कैसे बनेगा कि एक के मैंने 32 को फंद का थेलuci के जलाई परचानी हूं है और इस से मैं शुरू करूंगे ही नीचे में रसी लगाने के लिए पहले जाली देना है है दो फंद का दो फंद बुनोंगी जाली बंजएगा इसमें जब मोजा बन जएगा तो इसमें रसी लगाउंगी इधर से प्रजाली बनेगा, एक सल आई, ये देखिए मेरे जाली बन कर त्यार हो गया, अब फंदा बढ़ाने के लिए दो जाली बनेगा, बीच में, सीधा इसको बुनना है, आधा फंदा इधर से बुन लेंगे, तब बीच में जाली बनाएंगे, तब फिर उदर से आधा, साधा ही बुनेंगे, अब पहले गीन लेंगे, कितना फंदा आपका है, उसके ठीक बीचो बीच फंदा देखकर जाली बनाना है, एक घर का दो घर कर देना है, ये देखिए मैं एक फंदा में जाली बना रही हूं, एक फंदे से दो फंदा हो गया, दो जाली बने गया यहाँ पर, यहां बीच में जाली बना रखी हूं हर बार में यही पर जाली बनेगा उल्टा सेट से उल्टा बुन देंगे और इधर से जब आएंगे जहां चूटी रहगा महां जाली बनाएंगे तब तक बनाएंगे जितना फंदा मुझा में चाहिए जितना बड़ा बचा के लिए बन है एंना याद एक साल तेट साल के बचाग है बहुत सुन्दर डिजायन है कुला का की नीचे वाला जाली मैं अशिट लगाऊंगे एश जाली से खन दा बड़ रहा है मेरे इतना तयार है मुझा इस देखे कितना सुन्दर जाली बना है यह जाली गिन लेंगे कितना बना है मैं 10 जाली का यह मोजा बना रही हूं 10 जाली दें हूं डबल जाली है तो 10 अधर और 10 इधर 20 जाली हो गया अपने हिसाब से मोजा की साइज का आपको बनाना है उस अंसार बनाएगा अब इसमें दुसरा कलर से बनाएंगे इसमें जैसा गुंगरालू बाल होता है उसी डिजाइन कहीं है वाइट कलर से बनाएंगे सीधा साइट से हिए परले बुनते जाएंगे सीधा और उल्टा साइट से डिजाइन बनाएंगे इधर से पलेन ही बुनेंगे सीधा जाएंगे हुआ है पूरा सलाई सीधा बिनेंगे यहां पर बीच में जाली है तो एक और जाली भी हमको देना है तो यहां पर फिर वाइट क्रश्ट से एक जाली बना लेंगे पंदे को आगे करके एक जाली बना लें फिर पंदे को आगे करके फिर एक और जाली बना यहां दो जाली बनाना था यह देखिए मेरा आगे के तरफ का फंदा पुरा हो गया अब पीछे से डीजान बनेगा एक फंदा उतार लेंगे और इसको बोल लेंगा ताफ फंदे को पीछे करके आप आउली परला पेटेंगे इसको ऐसे देखिए तीन बार आराम से सलाई पकड़िएगा नहीं तो यह अंगुली से निकल जाता है ऐसे एक बर करके इसको उतार लेजिए हाथ से पकड़े रहीएगा नहीं तो यह निकल के उघड जाएगा फिर बनाते हैं आउगुली पर रखेंगे इसको ऐसे दबाके एक दो तीन और एक पर लपेट के पूरा इसको गेच लेंगे इधर फिर बैशन यह बनाएंगे जितना फंदा है उतना पर ऐसे ही रिपीट करते जाना है ऐसे ही रिपीट करते जाएए ऐसे पकड़के एक अंगुली से जानत लीजिएगा यह फंदे को नहीं तो उघार जाएगा वो जल्दी खूल जाता है ऐसे ही पूरा रिपीट करते जाएए देखिए ऐसा डिजान बनते जाएगा यह मेरा पूरा सलाई कम्प्लीट हो गया लग रहा ना जैसे घूंगरालू बाल है वैसे ही यह बन जाता है अब दर्शे यह से इंपली बूनेंगे लेकिन आराम से इस फंदे को बूनेंगे ने तो एक भी फंदा गिर जाने से फंदा कोल जाएगा इसको देखिए पूरा जितना फंदा बचा है सब में डालके सलाई को गीच लेना है ऐसे हाथ से घीचते जाना है नहीं तो यह खुल जाएगा ऐसे आराम से ही इसको बनाएए और आंगली से इसको सजाते रहिए ऐसे गीचते रहिए नहीं तो यह खुल जाएगा इसे करते जाएए यह पूरा कंप्लेट कर लिजिए यह देखिए मेरा कंप्लेट हो गया अब इसको आराम से ऐसे करके थोड़ा खीच लिजिए कि यह बैठ जाए नहीं बैठाने से खुल जाता है इसे कर देने से बैठ जाता है अच्छे से फिर उल्टा सेट से उल्टा बोन लेजिए इसे देखिए मैं उल्टा बोन ली हूँ 6 सलाई 6 सलाई बून लेने से अब इसको बंद करेंगे दोनों साइट से अब इसको इसमें अब तीन सलाई के जुरूत पड़ेगा तीन सलाई से इस सारे फंदे को बंद करेंगे आधा आधा भाग बाट लेंगे इस सलाई पर पूरे फंदे को गिन के अब एक ही साइड में इसको कर लेंगे तब इसको बंद करेंगे तिन सलाई में ले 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 हूँ आप दोनों में एक ही साइड में लाएंगे तब एक सलाई से इसको बंद करूंगे मैं ये मोजा 32 पंदा को शुरू की थी 32 पंदा डाली थे और 10 जाली बनाई हूँ 10 जाली के बाद जितना पंदा बचा उतने का मैं मोजा त्यार कर रही हूँ इस मुझे को फंदा को सब नीचे गिरा कर भी सलाई पर उठा सकते हैं पर मैं ऐसे नहीं कर रही हूँ क्यूंकि फंदाही तर गिर जाता है तो खूलने का ड़ आते है मैं सलाई से इसको एक साइट मे कर लिए अब हूं को बंद कर करके दो फंदे को पकड़के एक सलाई पर लेली अब इधर से फिर दोनो फंदे में सलाई डालूंगी फिर इसको बोन लीजिये उतार के ये जो दो फंदा बचा इसे एक फंदे को पार कर लीजिये दो का एक कर लिए अब फिर ये दोनों फंदे में सलाई डालूंगे अब फिर इसे बुन के फिर इस फंदे को इसमें डाल दूंगे फिर इसे बुनेंगे ऐसे जितना फंदा बचा है रिपीट करते जाना है ऐसे बंद करने का ये तरीका स्वेटर में भी बंद किया जाता है जब बाजू जोड़ा जाता है ऐसे बंद कर लेना है ऐसे रिपीट करते जाए पूरा मुझा आप मेरे चैनल पर अगर नहीं है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए लाइक किजिएगा कॉमेंट किजिएगा ज़्यादस ज़्यादस शेयर किजिएगा अब इसको सुई से सील लेंगे अब सुई से यह सारे खुला हुआ जो बचा है सबको सील लेंगे इसे पूरा कंप्लेट कर लेंगे अब देखिए मेरे कंप्लेट हो गया अब इस मोजे में यह कुरो क्रोशिया से बनाए हो रसी अब इस जाली जो जाली बनाए थी पहले इसमें रसी डालोंगे इसारे जाली में एक एक वीच करके डाल के अब इसमें यह जो मैं फूल बनाए हूं इसी में बांदूँगे इसी में बांदूँगी यह फूली डालते हैं थोड़ा ज्यादा सुन्दर लगता है इसी में बांद देंगे इसको इसमें बांद के यह जो धागा ज्यादा बड़ा है तो इसको काट देंगे यह फूदेना कैसे बनेगा इसका वीडियो मैं डाली हूं थैंक्याइट